दोस्तों सोशल मीडिया में फिलहाल आरिफ और सारस का वीडियो काफी ट्रेंडिंग में चल रहा है, जिसमें यह बताया गया है कि किस طرح से यह डमस्टिक अनिमल्स हो या बर्ड्स हो, यह किस तरह से इन्सानों से अडिक्ट हो जाते हैं, और इनका कैसा फ्रेंड्ली दोस्तों मैंने बच्पन से एक छोटा सा मुर्गा पाला हुआ था अभी वो इंसानों से इतना अडिक्टेड हो चुका है कि मैं जैसे ही अप छत पे जाओंगा वो जहां भी होगा सीधे आकर मेरे साइट पे बैठ जाएगा अभी मैं आपको लाइप दिखाता हूं तो मैं आ यह देखें गाइस यह मेरे साइड में आ चुका है फिल्हाल कोई कोई इस बिल्कुल इंसानों से डरता नहीं है तो बच्पन से इसे पाला हुआ है और यह इसी तरह से इंसानों में ही घुल मिल जाता है काफी फ्रेंडिर रहता है और ऐसा नहीं कि मैंने इसे कहीं पर बांद के रखा हो बलकि यह जो पूरा च्छत है मेरा पूरा च्छत इसके लिए रख दिया है और जितने भी सराउंडिंग्स में हमारे धावे दिखाई दे रहे हैं आपको यह सबी जगा पे घुम के आता है और रात को जो है वो यहाँ पे इस बात्रूम में सो जाता है और यहाँ पे चोटा सा शिल्टर भी इसके लिए बनाया हुआ है हमने ताके थोड़ी सी चाया रहे और पूरे च्छत पे घूमता रहता है बाकी सारे सराउंडिंग्स में भी घूमता रहता है और काफी बार मैंने ट्राई किया इसको बाहर छोड़ने के लिए क्यूंकि अब इसको पाला है तो इसको खा तो नहीं सकते इसलिए काफी बार मैंने ट्राई किया के कहीं पे बाहर इसको छोड़ दू तो यह अपनी लाइफ जी लेगा लेकिन जितनी बार भी इसको बाहर छोड़ा है वो फ़वरन वापस ही आया हुआ हुआ है घर पे तो अब इसका क्या करना है कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि अधिक दम बिल्कुल फ्रेंडली है इंसानों के साथ तो देखते हैं अभी इसका फ्यूचर में क्या करना है वैसे तो पूरी छत इसके लिए छोड़ दी हुई है एक बार फिर से ट्राई करता हूं बाहर छोड़ने कि देखते हैं हो सकता है शाहिद ये चला जाए वैसे तो मैं चिकन लवर हूँ लेकिन क्योंकि इसको पाला है इसलिए इसका कुछ करना ही सकते हैं तो देखते हैं अभी क्या करना है थैंक्यू वेरी मच्छ गैस कौन ही लोग कहां से आते ही